मैं garima agrawal आप सभी का वंदन करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। आइए आज हम जानते हैं कि धनतेरस पर यमराज जी का उद्यापन कैसे किया जाता है। इसमें हम यमराज जी के उद्यापन की संपूर्ण विधि सरल तरीके से जानेंगे। धनतेरस पर यमराज जी का उद्यापन किया जाता है तथा मकर संक्रांति पर धर्मराज जी का उद्यापन किया जाता है। बहुत से लोगों के मन में सवाल होता है कि यमराज जी व धर्मराज जी एक ही हैं तो उद्यापन अलग-अलग कैसे किया जाता है। पुराणों में यमराज के दो स्वरूपों का वर्णन मिलता है। गरुड़ पुराण के अनुसार 24 योजन विस्तार वाले वैवस्वतपुर नामक नगर में यमराज जी का साम्राज्य है। यमराज दो स्वरूपों में वहां निवास करते हैं। पापियों को दंड देते समय उनका स्वरूप अत्यंत भयंकर होता है तथा जीवों के पाप पुण्य का निर्णय करते समय उनका स्वरूप अत्यंत सौम्य और सुंदर होता है। उस समय वह धर्मराज जी के रूप में होते हैं। वे धर्म को जानने वाले, धर्मशील, धर्मयुक्त और कल्याणकारी हैं। इसीलिए धनतेरस के दिन रौद्र रूपी यमराज जी व मकर संक्रांति को सौम्य रूपी धर्मराज जी का उद्यापन किया जाता है। यमराज जी का उद्यापन आपकी और आपके परिवार की अकाल मृत्यु से रक्षा करता है तथा धर्मराज जी का उद्यापन आपके द्वारा किए गए दान पुण्यों का फल देता है। दोनों ही उद्यापन अपने जीवन काल में एक बार जरूर करना चाहिए। आइए जानते हैं यमराज जी का उद्यापन कैसे करें। यमराज जी के उद्यापन के लिए यदि आप एक साल कहानी का नियम लेना चाहते हैं तो यह कहानी धनतेरस से शुरू करें तथा अगली धनतेरस पर इसका उद्यापन करें। आप चाहें तो हर महीने व्रत रख सकते हैं, नहीं तो जिस दिन उद्यापन कर रहे हैं उस दिन व्रत करें। यमराज जी की कहानी सुनने के लिए शाम के समय यानी प्रदोष काल में किसी पाटे पर या मिट्टी का चौका लगाकर उस पर जौ, गेहूं या चावल से स्वास्तिक बनाएं, जल का लोटा रखें, गणेश जी को विराजमान करें। यदि आपके पास इस तरह की चांदी की यमराज जी की पातड़ी है तो वह भी विराजमान करें। यह पातड़ी आपको किसी भी सुनार के पास आसानी से मिल जाएगी और यदि पातड़ी नहीं है तो कोई बात नहीं, आप ऐसे भी कहानी सुन सकते हैं। फिर तेरह आंखें हाथ में लेकर कहानी सुने। कहानी सुनने के बाद घर के बाहर एक दीपक जलाएं जिसकी लौ दक्षिण दिशा की तरफ रखें। फिर दीपक के सामने अर्घ्य दें। यदि आप पूरे एक साल का नियम ले रहे हैं तो हर महीने अमावस्या के पहले वाली त्रयोदशी के दिन ऐसे ही कहानी सुनें। और यदि एक साल का नियम नहीं ले रहे हैं तो धनतेरस के दिन व्रत रखकर ऐसे ही कहानी सुने। कहानी सुनते समय तेरह पत्तल भी कलपते हैं। कुछ लोग एक यमराज जी की अलग से पत्तल बनाते हैं तो चौदह पत्तल हो जाती है। तो आपके यहाँ जैसा भी होता है या आप जैसा भी करना चाहें दोनों तरीके में से कर सकते हैं।
इसमें चावल, मूंग या तेल के तेरह तेरह पुए रखकर कल्पा जाता है। फिर बाद में इन पत्तल को ब्राह्मणों, डाकोत या फिर मंदिरों में दे दें। इस उद्यापन में कुछ लोग चावल मूंग बनाते हैं तथा कुछ लोग तेल के पुए बनाते हैं। इसमें आप जो भी बनाएं वही ब्राह्मण या डाकोत को भोजन में जरूर परोसें और स्वयं भी खाएं। अब इस उद्यापन में कुछ लोग ब्राह्मण ब्राह्मणी को जोड़े से खाना खिलाते हैं तथा कुछ लोग डाकोत को खाना खिलाते हैं। डाकोत परिवार ग्रामीण इलाकों में तो बड़ी आसानी से मिल जाते हैं, पर शहरों में थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो आपको जैसे भी सुविधा लगे आप वैसा कर सकते हैं। इन परिवारों के सदस्य हर शनिवार को सभी घरों में तेल लेने जाते हैं। इन्हें ही डाकोत परिवार कहा जाता है। फिर खाना खिलाने के बाद उन्हें घर के बाहर जो यम दिया आपने जलाया है उसके पास कपड़े पहनाएं, तिलक करें, दक्षिणा दें तथा एक काला कंबल, लोहे का तसला, सवा सेर गेहूं या कोई भी अनाज और सवा पाँच रुपये जरूर देना चाहिए। यदि सवा पाँच रुपये नहीं मिल पाए तो आप पाँच रुपये भी दे सकते हैं। फिर उन्हें बाहर से ही विदा करें तथा आप खुद अंदर आ जाएं और मुड़कर पीछे ना देखें। इसके बाद आप स्वयं भोजन करें। इस तरह यमराज जी का उद्यापन किया जाता है। यमराज जी की कहानी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी, जिसका लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है। जय श्री राधे।